देश भर में देशद्रोहियों पर सरकार का जबरदस्त एक्शन लगातार जारी है। अब बड़ी खबर असम से है, जहां पर बांग्लादेशी छात्रा पर हिमंता बिस्व शर्मा सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है, जहां भारत विरोधी पोस्ट Like करने पर एक बांग्लादेशी छात्रा को वापस उसके देश यानी बांग्लादेश भेज दिया गया है। खबर सामने आई है कि बांग्लादेशी जो छात्रा है वो असम के सिलचर में जो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान है यानी एनआईटी, उसमें पढ़ाई कर रही थी और उसने Facebook पर एनआईटी के ही एक पूर्व छात्र जो कि बांग्लादेश से ही है उसके एक पोस्ट को Like किया है। उस पोस्ट में आपत्तिजनक बातें भारत के लिए लिखी गई हैं और उस पोस्ट को Like करने पर ही जो है बांग्लादेशी छात्रा पर यह बड़ा एक्शन हुआ है। बता दें कि बांग्लादेशी छात्रा ने 2021 में एनआईटी में एडमिशन लिया था और आरोप यह है कि उस छात्रा ने Facebook पर ही एक पूर्व छात्र जो कि एनआईटी का है, बांग्लादेश का रहने वाला है, उसका दरअसल भारत विरोधी जो पोस्ट था उसे Like किया और पोस्ट को Share करने वाला छात्र बांग्लादेशी है, ये जानकारी भी निकलकर सामने आई है। जब ये चीजें हुई तो जाहिर तौर पर लोगों ने कड़ा विरोध जताया। छात्रा की इस हरकत का विरोध काफी ज्यादा हुआ। सोशल मीडिया पर लोगों ने पोस्ट करना शुरू किया कि छात्रा पर एक्शन लिया जाए, उसे वापस बांग्लादेश भेजा जाए, ऐसी देशद्रोहियों की भारत में कोई जरूरत नहीं है, ऐसे जो भारत विरोधी लोग हैं उनकी कोई जरूरत नहीं है। जब विरोध बढ़ा तो जाहिर तौर पर हिमंता बिस्व शर्मा सरकार ने तुरंत एक्शन लिया और अब उसे वापस उसके देश भेज दिया गया है। इस बारे में बाकायदा जो है पुलिस ने जानकारी दी है और ये बताया है कि किस तरीके से उसकी इस पोस्ट को लेकर कहीं ना कहीं बवाल हुआ था, जो कि एनआईटी का ही एक पूर्व छात्र है और जिस तरीके से बड़ी संख्या में जो बांग्लादेशी स्टूडेंट हैं वो एनआईटी में पढ़ाई करते हैं, तो ऐसे में उनका अपना एक ग्रुप है और इस तरीके से वो भारत विरोधी एजेंडा चला रहे थे, जिसको लेकर इस छात्रा पर कार्रवाई हुई है और एक भारत विरोधी पोस्ट को Like करना इस छात्रा को काफी महंगा पड़ा है, क्योंकि मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा हैं जो भारत विरोधियों ना सिर्फ बल्कि देशद्रोहियों पर कड़ी कार्रवाई, कड़े एक्शन के लिए जाने जाते हैं और वही एक्शन जो है वो देखने को मिला है। अब जिस पोस्ट का हम जिक्र कर रहे हैं उस पोस्ट के बारे में भी मैं आपको बता दूं कि जो एनआईटी का पूर्व छात्र है उसका नाम सदात हुसैन अल्फी है और उसने Facebook पर एक पोस्ट किया था जिसमें उसने लिखा कि loud and clear, dog and Indians are not allowed. ये यूनिवर्सिटी के एक गेट के बाहर लिखा हुआ है।
वो पोस्टर उसने साझा किया था जिसे उस छात्रा ने Like किया है। मैशा महजबीन उस छात्रा का नाम है और इस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि ये वो पोस्ट है जिसको लेकर पूरा बवाल जो है वो कहीं ना कहीं जो है असम में देखने को मिला और इस तरीके से हिमंता बिस्व शर्मा सरकार ने इस पूरे मामले पर एक्शन लिया है। ये एक्शन इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जिस तरीके से बांग्लादेश में हाल ही की स्थिति हमने देखी, जिस तरीके से वहां पर सत्ता परिवर्तन हुआ और साथ ही साथ हिंदुओं पर वहां पर अत्याचार बढ़ा, जिस तरीके से वहां पर चुन चुनकर हिंदुओं को, अल्पसंख्यकों को टारगेट किया गया, उन सब के बीच इस तरीके से अब ये पोस्ट आना भारत के विरोध में, इंडियंस आर नॉट अलाउड, कुत्तों के साथ जो है तुलना करना, ये तमाम चीजें जो देखने को मिल रही हैं, ये जाहिर तौर पर भारतीयों के लिए अपमानजनक है, ये भारतीयों के लिए आपत्तिजनक है। और यही वजह है कि सदात हुसैन ने इस पोस्ट को शेयर किया था, लेकिन जिस तरीके से मैशा महजबीन ने भारत में रहकर इस पोस्ट को Like किया, उसको लेकर अब कहीं ना कहीं जो कड़ा एक्शन है, जो बड़ा एक्शन है, वो इस छात्रा मैशा महजबीन पर हुआ है। और ये साफ तौर पर देखने को मिला है कि किस तरीके से असम में जो छात्र हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं एनआईटी सिलचर में, वहां पर काफी संख्या में बांग्लादेश के स्टूडेंट हैं जो कि सीधे तौर पर अपने जो नए प्रधानमंत्री हैं उसकी तारीफ करते नहीं थकते हैं। बाकायदा जो सदात हुसैन है, जिसने ये आपत्तिजनक पोस्ट जो भारतीयों के अपमान में शेयर की थी, उसकी प्रोफाइल पर भी अगर गौर करेंगे तो आपको वहां बांग्लादेश के नए प्रधानमंत्री वहां पर बने हैं, उसकी फोटो आपको नजर आ जाएगी। तो किस तरीके से भारतीयों के लिए कहीं ना कहीं उनका एक तरीके से अलग विरोध है, एक अलग तरीके से वो है अपमान कर रहे हैं इन पोस्ट के जरिए। और यही वजह है कि जब वहां पर गुस्सा लोगों में बढ़ा, जब छात्रा जो बाकी वहां पर थी, जो छात्र वहां पर थे, जब इन्होंने इस पोस्ट को लेकर विरोध जताया तो पुलिस ने तुरंत कार्रवाई की, तुरंत कार्रवाई का आश्वासन दिया और इस तरीके से इस छात्रा को अब वापस उसके देश यानी बांग्लादेश भेज दिया गया है। हालांकि तमाम लोग पीएमओ India और यहां तक कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को टैग कर रहे हैं अपने इस Twitter पर और ये लिख रहे हैं कि उनका तो वीजा ही रद्द होना चाहिए, उन्हें तुरंत निर्वासित करें। इस तरीके की मांगे जो हैं वो जाहिर तौर पर हो रही हैं। और ये भी सवाल उठ रहे हैं कि दरअसल उन्हें सीधे एक विशेष कोटे में जो है एडमिशन यहां पर मिल जाता है, वो भी खत्म होना चाहिए। ये सारी चीजें खत्म करने की मांग जो है वो तुरंत हो रही है। एनआईटी सिलचर को टैग किया जा रहा है, तुरंत जो है छात्रा को और उस छात्र को निलंबित किया जाए, ये मांग की जा रही है। तो इस तरीके से लोगों का गुस्सा, लोगों का बवाल जो है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है इस पूरे मामले के सामने आने के बाद। लेकिन यहां पर एक चीज जो देखने को मिली वो ये कि जैसे ही छात्रा ने सिर्फ पोस्ट को Like किया और उस पर जो शिकायत दर्ज हुई उस पर तुरंत एक्शन जो है वो मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा की सरकार की ओर से लिया गया है। ये बड़ी चीज है और तुरंत उसे बांग्लादेश भेज दिया गया है। तो इस तरीके से ये कहीं ना कहीं चीजें हैं जो देखने को मिल रही है। जब हम एनआईटी सिलचर की बात कर रहे हैं, यहां पर बड़ी तादाद में जब बांग्लादेशी स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं तो बता दें कि जो जानकारी सामने आई है, दरअसल यहां पर एनआईटी सिलचर में करीब 70 बांग्लादेशी स्टूडेंट हैं जो कि पढ़ाई करते हैं और जो महजबीन को लेकर जानकारी आई है उसमें बताया गया है कि करीमगंज में भारत बांग्लादेश अंतर्राष्ट्रीय सीमा के माध्यम से उसे वापस बांग्लादेश भेजा गया है। एनआईटी सिलचर में करीब 70 बांग्लादेशी स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं। एनआईटी के अधिकारियों ने भी इस मामले में जानकारी दी है और कहा कि छात्रा ने छुट्टी का आवेदन किया था, उसने घर जाने की इच्छा जाहिर की थी तो हमने घर भेज दिया, उनकी तरफ से यह कहा गया। लेकिन वहां इस छात्रा पर कार्रवाई हुई है। ये लगातार ऑफिशियल जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं जो पुलिसकर्मी है वो जानकारी दे रहे हैं कि इस पूरे मामले में जो बवाल बढ़ा है उसी का ख्याल रखते हुए इसे वापस बांग्लादेश भेज दिया गया है। लेकिन लोगों की मांग ये है कि इसका जो एडमिशन है वो खत्म होना चाहिए और साथ ही इसका वीजा जो है वो खत्म होना चाहिए और पीएमओ और साथ ही जो गृह मंत्रालय है वो इस छात्रा पर एक्शन ले। और जैसा कि मैंने बताया कि पूर्व छात्र एनआईटी का ही रहा है सदात हुसैन अल्फी, उसने ये पोस्ट किया था जहां पर ये लिखा था कि dog and Indians are not allowed. तो आप इस सोच से, इस मानसिकता से अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस थाली में ये खा रहे हैं उसी में ये छेद कर रहे हैं, किस तरीके की मानसिकता है, किस तरीके से भारतीयों को अपमान करना है, ये इनकी सोच है। और इससे अंदाजा ये भी लग सकता है कि बांग्लादेश में किस तरीके से हिंदुओं के लिए वहां पर हालात होंगे, किस तरीके से हिंदुओं पर वहां नरसंहार हुआ होगा। हालांकि इसको लेकर कई बार असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्व शर्मा जिक्र कर चुके हैं और हिंदुओं की स्थिति जो वहां पर है उसको लेकर भी चिंता जाहिर कर चुके हैं। फिलहाल आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।